हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की, और ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है खास करके बाज़ार बंद होने के बाद, और सोमवार को इसका जो है पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। कई बार मैंने कहा है कि भले ही आप ऊपर के लेवल के ऊपर फंसे हुए हैं, लेकिन आपका प्राइस भी आने की संभावना रह सकती है, शेयर का प्राइस ऊपर जा सकता है, थोड़ा वक्त लग सकता है। इस खबर को देख सकते हैं। अभी इसका पी रेशियो जैसे कि हमने बात कई बार की थोड़ा ज़्यादा है, इस वजह से ये रेंज बाउंड ट्रेड हो रहा था, लेकिन आगे चलकर उसका प्रॉफिट और रेवेन्यू बढ़ता है तो उस, उसके बाद जो है शेयर के अंदर भी तेज़ी की संभावना रह सकती है। और इस शेयर का, इस कंपनी का मुझे ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर जो है वो ब्राइट रह सकता है, क्योंकि ये न भूले कि ये क्लीन एनर्जी के अंदर है और क्लीन एनर्जी तो उसकी डिमांड आगे चलकर भी बढ़ सकती है कहीं ना कहीं। सबसे पहले तो हेडलाइन को ज़रा देखें कि गौतम अदानी की लंबी छलांग, adani total gas ऐसा करने वाली बनी दुनिया की पहली कंपनी, दुनिया की पहली कंपनी इसको बताया जा रहा है। बड़ी रकम इसने जुटाई है। और यहाँ पर सबसे पहले तो अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। फंडामेंटल की भी हम बात करेंगे आज शाम को इसके ऊपर डिटेल में, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। और पहले तो देखिए तो मार्केट के 86,000 करोड़ के आसपास का पीई रेशियो हाई 126 के आसपास का दिखाई दे रहा है, लेकिन रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जरा देखिए 21%, रिटर्न ऑन इक्विटी 20% के आसपास, तो ये चीज़ यहाँ पर अच्छी दिख रही है। फेस वैल्यू एक रुपये और 52 वीक हाई लो भी अगर आप इसका देख सकते हैं। अभी ऐसा लग रहा है कि 52 वीक हाई लो के बीच में खड़ा है। ये ज़रा देखें पहले तो काम क्या कर रही है कंपनी, पूरा वीडियो ज़रूर देखा करें आप, तभी आपको समझ में आएगा कि ये इसका बिजनेस क्या है कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि सीजीडी बिजनेस, और सब और इसके अंदर इस रिपोर्ट के अंदर है इसके बारे में, इसलिए ये पहले तो जान ले इसका बिजनेस क्या है। सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन है और supply natural gas to domestic, commercial, industrial and vehicle users, इन चारों को जो है सप्लाई करने का काम है नेचुरल गैस का। साथ साथ ये काम है तो adani group और टोटल एनर्जीज उनका जॉइंट वेंचर है, दोनों का जो है thirty six, thirty seven point four percent का हिस्सा है उस तरीके से, दोनों का ही मतलब कि। और ये टोटल एनर्जीज भी जो है काफ़ी बड़ी कंपनी है ग्लोबली अगर देखें तो, इसके बारे में जिसको नहीं पता उनको मैं बता दूँ, दोनों का जॉइंट वेंचर है, दोनों की हिस्सेदारी पार्टनरशिप जो है thirty seven point four percent है इसके अंदर। अब ज़रा देखें इन्होंने ये जो कर्जा लिया है, कई बार मैंने ये भी कहा है कि इनको कर्जा लेने में आसानी रह सकती है, क्यों? क्योंकि इसका कर्जा इसके पास ऑलरेडी कम है। ये जो बोरोविंग है बैलेंस शीट के अंदर, इसको देख सकते हैं, बोरोविंग का मतलब कर्जा, यहाँ पर ज़रा देखें मार्च 2024 की अगर बात करें तो सिर्फ 1500 करोड़ के आसपास का। दूसरी adani group की कंपनी की बात करें तो काफ़ी उसका कर्जा हाई है, लेकिन इसका कर्जा काफ़ी कम, तो थोड़े बहुत और भी पैसा ये जुटाते हैं तो भी उसके अंदर इसको आसानी रह सकती है। सबसे पहली बात तो ये, अब देखते हैं कि वो रिपोर्ट क्या है।
यहाँ पर देख सकते हैं कि गौतम अदानी की कंपनी Adani Total Gas ने शहरी गैस वितरण कारोबार में यानी कि सीजीडी जो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन है उस कारोबार के विस्तार के लिए, वितरण के लिए तीन सौ पचहत्तर मिलियन डॉलर यानी कि तकरीबन तकरीबन तीन हज़ार करोड़ के आसपास रुपए इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो 375 मिलियन डॉलर का सबसे बड़ा, ये ज़रा देखें, सबसे बड़ा वैश्विक वित्त पोषण हासिल किया है। और इस इन्वेस्टमेंट से ATGL के सीजीडी नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कार्यक्रम में तेज़ी आएगी। और adani group ने भारत की 14 परसेंट आबादी, इस पॉइंट को खास ध्यान से देखें, adani group ने भारत की 14 परसेंट आबादी यानी लगभग 200 मिलियन से अधिक यानी कि तकरीबन 20 करोड़ के आसपास लोगों को, 200 मिलियन यानी कि 20 करोड़ के आसपास के लोगों तक जो है गैस वितरण करने का लक्ष्य रखा है। और ये लक्ष्य पूरा हो जाता है तो Adani total gas का प्रॉफिट और रेवेन्यू बढ़ सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। और शेयर के अंदर भी अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। तो जो लोग ऊपर में फंसे हुए हैं उनका प्राइस भी मिल सकता है और मुझे ऐसा लग रहा है कि उनको मुनाफा भी मिल सकता है, बस थोड़ा वक्त मतलब कि लग सकता है, ये भी ना भूलें। आगे देखते हैं कि 375 मिलियन अमेरिकी डॉलर के इस इन्वेस्टमेंट में अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के साथ प्रतिबद्धताओं को बढ़ाने के लिए एकॉर्डियन सुविधा की प्रतिबद्धता भी शामिल है। प्रारंभिक फंडिंग में, अब ये ज़रा देखें, प्रारंभिक फंडिंग में पांच अंतर्राष्ट्रीय लेंडर्स ने भाग लिया है। और ये भी कोई मतलब कि बेवकूफ़ तो नहीं हो गए कि इनके अंदर इनमें जो है इस इन्वेस्टमेंट किया है, फंडिंग दी है, मतलब कि इसको इन्वेस्टमेंट तो नहीं बल्कि फंडिंग दी है, सोच समझ कर ही फंडिंग दी होगी। अब आगे देखते हैं कि जिसमें कौन कौन से ये बड़े नाम शामिल हैं। एक तो बी एन पी पारिबा, फिर जो है D B C bank, Mizuho bank, M U F G bank और सुमितोमो मित्सुजी बैंक कॉरपोरेशन वो जो है शामिल है। काफ़ी बड़े बड़े नाम है ये। आगे देखते हैं कि 14 प्रतिशत आबादी को कवर करेगा। तो इस फाइनेंस की मदद से Adani Total Gas तेरह राज्यों में अपने चौदह चौंतीस अधिकृत भौगोलिक क्षेत्रों में नेटवर्क का तेज़ी से विस्तार कर कर सकेगी। ये भारत की 14 परसेंट आबादी को कवर करेगा, जिसमें बी दो सौ मिलियन से अधिक लोग जो है वो शामिल हो गए, यानी कि तकरीबन 20 करोड़। आगे देखते हैं, adani group ने कहा कि Adani total gas high carbon incentive intensive conve conventional fuel source को बदलने के लिए पीएनजी और सीएनजी के उपयोग को बढ़ावा देने और भारत में एनर्जी ट्रांजिशन को लीड करने को लेकर कमिटेड है। ATGL के सीएफओ पराग पारेख ने कहा कि कहा है कि ग्लोबल लैंडर्स की भागीदारी शहरी गैस वितरण की क्षमता को मजबूत करेगी आ, करती है और ये इन्वेस्टमेंट ATGL की निरंतर वृद्धि को आगे बढ़ाएगा।
आगे देखते हैं कि एनर्जी ट्रांजिशन को लीड करने को लेकर कमिटेड, तो Adani Total Gas लिमिटेड ने कई भौगोलिक क्षेत्रों में बुनियादी ढांचा प्रदान करके और भारत के एनर्जी ट्रांजिशन को लीड करने के लिए ई मोबिलिटी, परिवहन के लिए एलएनजी और बायोमास के रूप में टिकाऊ ऊर्जा को बढ़ावा देकर अपने बड़े उपभोक्ताओं के आधार के लिए ट्रांजिशन एनर्जी प्लेटफॉर्म के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई है। सो ये इसकी जो है पूरी की पूरी रिपोर्ट है। और एक चीज़ और समझने लायक है यहाँ पर, इनका बिजनेस सिर्फ और सिर्फ ये सिटी गैस जो है डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, इसका भी बिजनेस जो है, जो एक तो ये बायोगैस जो है वो भी एक बिजनेस है इसका, साथ साथ और क्या है कि वो ईवी चार्जिंग स्टेशन वो भी ये लोग लगा रहे हैं, तो थोड़ा डाइवर्सिफाइड बिजनेस भी है। तो फ्यूचर इसका ब्राइट रह सकता है, थोड़ा वक्त लग सकता है, लेकिन अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। लोगों के पास क्या है कि पेशेंस नहीं है। प्रॉब्लम यही है, मैंने कई बार कहा है कि दूसरे स्टॉक जो है वो देखते हैं, लेकिन ऐसा होता ही रहता है। एक शेयर जो है वो थोड़ा सा रेंज बाउंड रहता है, कोई और शेयर बढ़ता है, वो शेयर भी जो है पिछले दिनों में मतलब कि रेंज बाउंड हो सकता है, ये भी ना भूलें। फिलहाल कई बार मैंने जो है ये भी हमने चर्चा की है, अदानी पावर, इसी ग्रुप की कंपनी अदानी पावर की हमने बात की, उसका आप चार्ट देख सकते हैं। वो भी जो है कई टाइम से जो है एक रेंज बाउंड ट्रेड हो रहा था, लेकिन उसके भी प्रॉफिट और रेवेन्यू के अंदर जैसे ही वो ग्रोथ देखने को मिली, उसके बाद शेयर जो है क्या किया, मल्टी बैगर साबित हुआ। पचास रुपये से लेकर सौ रुपये के बीच वो घूम रहा था और वहाँ से कहाँ तक भागा, वो नौ सौ रुपये के आसपास का अभी अभी रिसेंटली पिछले दिनों में उसने हाई बनाया था। तो मतलब कि हर एक स्टॉक्स का जो है एक टाइम होता है, इसके अंदर भी एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। अब यहाँ पर इसके चार्ट के ऊपर थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। वैसे इसके चार्ट के ऊपर जो है हमने डिटेल में चर्चा की है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। यहाँ पर जो है अभी जैसे कि मैंने बात की, सपोर्ट जो है कई बार हमने चर्चा की वो करीबी दिख रहा है। पिछली बार भी हमने बात की थी कि ये 800 से नीचे जाने की संभावना कम हो सकती है। अगर 800 से नीचे जाता भी है तो तुरंत भी और शॉर्ट टर्म में भी जो है उसके ऊपर आने की संभावना रह सकती है। और यहाँ पर जो ये साढ़े सात सौ रुपये के आसपास आया था, तभी भी हमने बात की थी कि ये जो है ऐसा लग रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि जितना ख़राब होना था वो हो चुका, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर नीचे जाता भी है तो साढ़े सात सौ के आसपास आ सकता है और वहाँ से वापस से बाउंस बैक आ सकता है। तब भी हमने चर्चा की थी। अभी भी यहाँ पर जो एक रेंज की बात करें तो वही चीज़ दिख रही है, नीचे में साढ़े सात सौ, सात सौ अस्सी, और अभी यहाँ पर अगर ये बाउंस बैक आता है, पॉजिटिव न्यूज़ है, तो पहला अब इसका रजिस्ट्रेशन एरिया जो है एक तो ये आठ सौ, आठ सौ बीस है, उसके बाद ये नौ सौ रुपये के आसपास का जोन है। अभी वीकली चार्ट के ऊपर हम देखते हैं, यहाँ पर जो है बुलिंजर बैंड वीकली चार्ट के ऊपर लगाया है तो नीचे में सात सौ अस्सी, सात सौ, साढ़े सात सौ के आसपास का जोन, वहाँ पर सपोर्ट। और पहला इसका रजिस्ट्रेशन एरिया आठ सौ, आठ सौ को अगर पार करता है आठ सौ बीस रुपये के आसपास का, तो जो है ये नौ सौ रुपये के आसपास का जोन और उसके बाद ये हज़ार का जोन। तो कहने का मतलब कि सपोर्ट एरिया वो करीब दिख रहा है और रजिस्ट्रेशन जो है एक तो ये छोटा सा रजिस्ट्रेशन अब नौ सौ रुपये के आसपास का भी बन गया और उसके बाद थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का जोन। तो ये जो है एक रेंज के अगर बात करें तो सपोर्ट करीब दिख रहा है और रजिस्ट्रेशन दूर, तो तेज़ी की संभावना ज़्यादा दिख रही है, करेक्शन की संभावना वो कम दिख रही है। अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो एक शॉर्ट टर्म में भी एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, 900 से 1000 तक जाने की संभावना रह सकती है, लेकिन हाँ बड़ी तेज़ी में थोड़ा वक्त लग सकता है ऐसा लग रहा है।
अब आगे देखते हैं आर एस आई ज़रा देखें, वो भी 32 के आसपास है। इसी वजह से सपोर्ट एरिया इसका करीबी दिख रहा है। ये अगर नीचे आता है, आर एस आई अगर 30 से नीचे जाता है तो एक अच्छा खासा बाउंस बैक आ सकता है, क्योंकि अगर ओवरसोल्ड होता है तब की बात है। सो, इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस अगर देखें तो जैसे कि हमने बात की ऑलरेडी पहले टेक्निकल चार्ट के अंदर, एक तो 780 जिस लेवल के आसपास है और 750 का जोन शॉर्ट टर्म की अगर बात करें। रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस 800 से 820 का लेवल, बस ये लेवल पार होता है, उसके बाद ये 860 से लेकर 900 920 तक जा सकता है और 920 को अगर पार करता है तो हज़ार रुपये तक जाने की संभावना रह सकती है। सोमवार को देखना बनता है कहाँ तक जाता है। टेक्निकल चार्ट जो होते हैं वो भी एक चीज़ समझ लीजिए काफ़ी यूज़फुल रह सकते हैं, क्योंकि कई लोग हमें कमेंट्स भी करते हैं कि ये न्यूज़ के बेस के ऊपर चलता है, ऐसा कुछ नहीं होता। सभी चीज़ जो है इंपॉर्टेंट रह सकती है, चाहे न्यूज़ हो, चाहे फंडामेंटल हो, चाहे टेक्निकल चार्ट हो। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, क्यों ये साढ़े बारह सौ के आसपास ही जो है दो बार वहाँ तक गया? तब हमने चर्चा की थी, कुछ रीज़न थे कि मैंने दो बार बोला था कि यहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर सकता है और बिल्कुल वही चीज़ हुई। साथ साथ क्यों ये यहाँ पर भी अगर देखें 800 के आसपास कई बार इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की, यहाँ भी थोड़ा सा नीचे आया, तब भी हमने चर्चा की थी यहाँ पर जब था कि 800 से नीचे आता अगर जाता भी है तो वापस एक बाउंस बैक आ सकता है। यहाँ पर भी वही चीज़ हुई और यहाँ पर भी वही चीज़ होती हुई दिख रही है। 800 से नीचे एक दो दिन रहा और उसके बाद ये बाउंस बैक अभी आने की संभावना रह सकती है। तो टेक्निकल चार्ट जो है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। सो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। और आज के वीडियो में इतना ही, इसके ऊपर और फंडामेंटल के ऊपर हम जो है शाम को डिटेल में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है और अगर अपनी ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ऊपर के लेवल में जो है कई लोग जो है फंसे हुए हो गए, हमें काफ़ी कमेंट्स आते हैं, आपकी कौन कौन से लेवल के ऊपर प्राइस है तो वो नीचे कमेंट ज़रूर करें। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि उनका ऊपर में लेवल के अंदर जो फंसे हुए हैं जो लोग, उसका प्राइस आ सकता है, उसको प्रॉफिट भी मिल सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है, लेकिन वक्त लग सकता है कहीं ना कहीं, ये चीज़ है। सो आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.